अशफ़ाक़ अहमद साहब फरमाते हैं, कहते हैं कि वक्त के साथ साथ हज़ार ज़ख़्म बढ़ जाते हैं, मगर सच तो ये है कि हम दर्द के साथ जीना सीख जाते हैं। हम अच्छे होने या अच्छा बनने के बावजूद किसी न किसी कहानी में बुरे होते हैं। लोगों की बातों को दिल पर लेना छोड़ दें और अपनी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करना रखें। मुश्किल दस्तक दे तो खौफ़ज़दा ना हो, आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दें, क्योंकि कामयाबी हमेशा मुश्किल का भेस बदल कर आती है। कोई नहीं देखता कि आप किसी के लिए कितना करते हैं, वो सिर्फ वही देखते हैं जो आप नहीं करते हैं। कितना खूबसूरत एहसास है कि हम अल्लाह ताला से अपने दिल की बात करते हैं। वो सब कुछ पहले से जानता है, लेकिन फिर भी हमें सुनना चाहता है। बेवकूफ़ लोग अपने ज़हन पर कंट्रोल करने के बजाय दूसरों के ज़हनों पर ताकत आज़माइश शुरू कर देते हैं। एक बात हमेशा याद रखो, इसे सोने के हरूफ से लिखकर लटका दो, तुम उन लोगों के ग़ुलाम हो जिससे तुम अपनी तारीफ़ सुनना चाहते हो। जब इंसान अंदर से मर जाता है तो वो हद से ज़्यादा खुश अखलाक हो जाता है। एक दिन हम एक दूसरे को ये सोचकर खो देंगे कि वो याद नहीं करता तो हम उसे क्यों याद करें। कदर तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, किसी के बाद तो पछतावा ही होता है। जो दिल में डाल सकता है वो नसीब में भी लिख सकता है। ऐसा भी होता है कि खुदा हमें फूलों से भरा टोकरा अता करने के मूड में होता है और हम सिर्फ एक फूल की ज़िद लगाकर बैठे होते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतमईन वो लोग हैं जिन्हें अपने मामलात अल्लाह पाक के सुपुर्द करने की आदत हो।